गुर्खाओं की आवाज को बुलंद करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और खबर को लाइक शेर करें सब्सक्राइब क करें को बुलंद करें कर दो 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 कर अधर प्रश्टिर भज फैराया गया है और राश्टी भजगार्ड के जवान इस समय लाल कले की प्राचीर के के सामने से प्रस्थान कर रहे हैं और यहां पर वाई विचरंट करते हुए नजर आ रहे हैं दो एडवानस लाइट हेलिकॉप्टर लाइन पुष्प वर्शा कर रहे हैं उपस्थित जन्समों पर मन में फूल खिल रहे हैं और आकाश से भी पुष्प वर्शा हो रही है और भारत मना रहा है अपना स्वाधीनता दिवस्थ उत्सुकता बढ़ती हुई उस अवजर के लिए जिसकी प्रतीक्षा वर्श भर रहती है as freedom reigns supreme well so does the rain and so do the flowers national flag guard marching off away they'll come back towards the closure of the program rush is what God may seen a key to clicky command Somali three major Dinesh and a no सेना की टुक्री की कमान समाल रहे थे lieutenant commander सचिन धंकर और वाई सेना की टुक्री की कमान समाली स्कॉर्डर लीदर सी एच शवन दिवया ने दिली पुलिस के जवान भी इस राश्टिय ध्वजगार्ड में इस बार समन्वय करदाइद नौ सेना को सौपा गया था इसका नेतित्व कर रहे थे commander विने दुबे उपस्ति जन्समूह प्रसन्न है आलादित है और प्रतीक शारत मान्ने प्रधान मंतरी महोदे के संबोधन के भारत माता की भारत माता की भारत माता की मेरे प्यारे देश वाथियो मेरे परिवार जन आज वो शुब घड़ी है जह हम देश के लिए मर मिटने वाले देश की आज हदी के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले आज जीवन संगर्ष करने वाले फांसी के तक्ट पर चड़कर के भारत मा की जय के नारे लगाने वाले अंगिनत आज हदी के दिवानों को नमन करने का ये परव है उनका पुन्य समर्ण करने का परव है आज हदी के दिवानों ने आज हमें आज हदी के इस परव में स्वतंत्रता की सांस लेने के लिए स्वभाग्य दिया है यह देश उनका रणी है ऐसे हर महापुरुष के प्रती हम अपना स्रद्धा बहा व्यक्त करते हैं मेरे प्यारे देश वास्यों आज जो महानुभाव रास्त्र रक्षा के लिए और रास्त्र निर्मान के लिए पूरी लगन से पूरी प्रतिवर्द्धा के साथ देश की रक्षा भी कर रहे हैं देश को नई उचाई पर ले जाने का प्रयास भी कर रहे हैं जाए वो हमारा किसान हो हमारा जवान हो हमारे नवजवानों का होसला हो हमारी माता और बहनों का योगदान हो दली थो पीडी थो शोची थो वंची थो अभावां के बीज भी स्वतंत्रता के प्रति उसकी निस्टा लोग तंत्र के प्रति उसकी श्रद्धा कि पूरे विश्व के लिए एक प्रेरख घटना है कि मैं आज कि ऐसे सभी को कि आधर पुर्वक नमन करता हूं करे देश्वासियों इस वर्ष और पिछले कुछ वर्षों से प्राकृतिक आपदा के कारण हम सब की चिंता बढ़ती चली जा रही है प्राकृतिक आपदा में अनेक लोगों ने अपने परिवार्जन खोए हैं संपत्ति खोई हैं राष्ट्र ने भी पारावार नुक्सान भोगा है मैं आज उन सब के प्रती अपनी संबेजना अव्यक्त करता हूं और मैं उने विश्वाद दिलाता हूं कि यह देश इस संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है मेरे प्याने देश स्मासियों हम जरा आजहत्री के पहले के वो दिन याद करें सेंकडो साल की घुलामी है हर कालखन संगर्ष का रहा युवा हो बुजर्ग हो किसान हो महिला हो आधिवासी हो उन्होंने गुलामी के खिलाब लंग जंग लड़ते रहे अविरत्य जंग लड़ते रहे इप्यास गवाँ है कि 1857 के 37 संगराम जिसको हम याद करते हैं उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आधिवासी छेत्र से जहां आजादे का जंग लड़ा जाता था कि साथियों कि गुलामी एदा इतना लंबा काल खान जुल्मी शाच्छत अप्रम्पार यातनाएं सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तर्कीव है उसके बावजुद भी उस समय की जंग संख्या के हिसापते करिब 40 करोर देश्वासी आजाजी के पुर्व चालीस करोर देश्वासियों ने वो जज़वा दिखाया वो सामर्थ दिखाया वो एक सपना लेकर के चले एक संकल्प लेकर के चलते रहे जूजते रहे एकी स्वर्था बंदे बातरम येकी सक्पना था भारत की आजादी का चालीस करोर देश्वासियों ने और हमें गर्व है कि हमारी रगों में उनी का खून है वो हमारे पुर्वच थे सिर्फ चालीस करोर चालीस करोर लोगों ने दुनिया की महा सत्ता को उखाड़ करके फैंक दिया था गुलामी की जंजुरों को तोड़ दिया था अगर हमारे पुर्वच जिनका खून हमारी रगों में है आज हम तो एक सो चालीस करोड है अगर चालीस करोड गुलामी की बेडियों को तोड़ सकते हैं अगर चालीस करोड आजहादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं आजहादी लेकर के रह सकते हैं तो एक सो चालीस करोड देश की मेरे नागरीक, एक सो चालीस करोड मेरे परिवार जान अगर संकल पर ले करके चल पड़ते हैं एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं कदम से कदम मिलाकर कंद से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं तो चुनोदियां कितनी भी क्यों नहों अभाव की मात्रा कितनी हित्तिव्र क्यों नहों संसाधनों के लिए जूजरे की नौबत हो तो भी हर्ट चुनोथी को पार करते हुए हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं हम 2047 विक्सिज भारत का लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं अगर 40 करोर देशवासी अपने पुर्शार से अपने संभर्द भारत बना सकते हैं तो एक सो चानिस करोर देशवासी उसी भाव से संब्रद्ध भारत भी बना सकते हैं साथियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबत रते और आज़ादी मिली आज ये समय है देश के लिए जीने की प्रतिबत रता अगर देश के लिए मरने की प्रतिबत रता आज़ादी दिला सकती है तो देश के लिए जीने की प्रतिबत रता सम्रुद्ध भारत भी बना सकती है कि साथियों कि विक्सिद भारत 2047 कि इस रभ भाशन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिश्ण चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिए जा रहे हैं और हमने देश वाशियों से सुझाओं मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोड़ों नागरिकों ने विच्सीद भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये हैं हर देश वाशी का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है हर देश वाशी का संकल्प उसमें जलतता है युवा हो गुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीत हो आदिवासी हो पहड़ों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का सो साल मनाएगा तब तक विश्षित भारत के लिए अन्मोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझावों को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्कील केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा है 2047 विश्षित भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनुफेक्चरिंग का ग्लोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिकी ग्लोबल बने इसके लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतने सालों के बार हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाव दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाव दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाज पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पहुचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाव दिया कि देश-बैस्थानी अस्वराज के संस्ताव से ले करके अनेक की काईया है उन सब में गवननंस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोग की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय व्यवस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ट सिटीज बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृतिक आपदाओं के बीच शासन प्रसासन में के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिक्ष में भारत का स्पेस स्टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो पारंपारिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब होलिस्ट हब के रुपें भारत को विश्चित करना चाहिए कि कोई कहते हैं कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनोमी बनना चाहिए साथियों मैं इसलिए पढ़ रहा था कि मेरे देश वाचियों ने सुझाव दिए मेरे डेश के सामाने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिए मैं समझता हूं जब देश वाच्यों की इतनी विशाल सोच हो देश वाच्यों की इतने बड़े सपने हो देश वाच्यों की इन बातों में जब संकल्प जलते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है हमारे मन में आत्म विस्वास नहीं उचाई पर पहुंच जाता है और साजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सरब कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विस्वास लंबे कालखन के परिशम के पैदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के 18,000 गाउं में समय सिवा में बिजली पहुंचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब ये तैय होता है का आजहादी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिंदी की विज़ारते हैं दाई करोर घरों में बिजली पहुच जाती है तब सामान ने मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब ब्लार किर्ज़ स्वच्छ भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंगती में बैटे विए लोग हो गाउं के लोग हो गरीब बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्छता क्या वात्थावन बन जाए स्वच्छता की चर्चा हो स्वच्छता के संदन में एक दोसरे को रोक तोकने का निरंतर प्रयाद कलता रहे मैं समझता हूं कि ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रति जल मिलता है आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुंचे जल जीवन मीशन के तहट इतने कम समय में नए 12 करोर परिवारों को जल जीवन मीशन के तहट नल से जल पहुंच रहा है आज 15 करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके हैं हमारे कौन लोग बन चित थे इन व्यवस्ताओं से कौन पीछे रह गए थे समाज के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीते थे मेरे दलीत मेरे पीडीत मेरे शोशीत मेरे आदिवासी भाइबेन मेरे गरीब भाइबेन मेरे जुकी जोपनी में जिन्दगी गुजारने वाले लोग बही तो इन चीजों के अभाव में जी रहे है जिए हमने अनेक ऐसे प्राथ्वी कि पूर्ति के लिए जो प्रयास किया और उसका परिनाम सारे समाज बंदूओं को मिला है हमने वोकल फ़र लोकल का मंत्र दिया आज मुझे खुशी है कि वोकल फ़र लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंत्र बन गया है हर डिस्ट्रिक अपनी पैदावर के लिए गर्व करने लगा है वन डिस्ट्रिक वन प्रोडक का माहुल बना है अब वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क्स एक्सपोर्ड कैसे हो उस दिशा में हर जीले सोचने लगे हैं रिन्यूबल एनर्जी का संक्रप लिया था जीट प्वेंटी समू के देशों ने जितना किया है उससे जादा भारत ने किया है और भारत ने उर्जा के खेत्र में आत्मनिर भर मंदे के लिए ग्लोबल वार्मिंग की चिंताओं से मुक्ति पाने के लिए हमने काम किया है साथ्यों देश गर्व करता है आज जब फुन्टेक की सभलताओं को लेकर पुरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है साथ्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोराना के वो संकिट काल विश्व में सबसे तेज गती से करोरों लोकों को वेक्सिनेशन का काम हमारे इसी देश्व में हुआ यही देश है जो कभी आतताई आतंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते से जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइड करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइड करती है तो देश के नौजमानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यही बाते हैं जो आज 140 करोर देश्वास्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वास से भरा हुआ है साथियों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारित प्रयास हुआ है रिफॉम की परंपरा को सामर्थ दिया गया है नकर तरीकों के नकर नकर लख को ले करके और जब राज नीतिव नेत्रूत्व की संकल पर्षकती हो दढ़ विस्मात हो जब सरकारी मशिनरी उसको लागू करने के लिए समर्प्ण भाव से जुट जाती है और जब देश के हर नागरी उस सपने को पूरा करने के लिए जन भागी दारी करने के लिए जन अंदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निश्चित प्रणा मिलता ही रहता है मेरे प्यारे देश वासियों हम यह न भूले कि देश उस परिस्तियों सभी दसकों तक भी आज आजी के बाद समय बिताया है जब होती है चलती है अरे यारे तो चलेगा अरे हमें क्या महनत करने की जरूता है अरे मामला है आज ने पेड़ी दिखेगी अरे हमको मोका मिला है यार मोज कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओगे ओ कोई बबाल उड़ जाए पता नहीं क्यों देश में एक स्टेटस को का माहूल बन गया था जो है उसी से गुजाना कर लो यही का माहूल बन गया था और लोग तो कहता है रे छोड़ो अब कुछ होने वाला नहीं है चलो ऐसा ही मन मर गया था हमें इस मानसिक्ता को तोड़ना था हमें विश्वास से भरना था और हमने उधिसा में प्रया किया कई लोग तो कहते थे अरे अगली पीड़ी के लिए काम हम अगली से क्यों करें हम तो आज का देखे हैं लेकिन देश का सामान नागरी यह नहीं चाहता वो बडलाव के अकांशाओं को अपेशाओं को तवज्जू नहीं दी गई और उसके कारा वो मुसीबतों को जेलते हुँ गुजारा करता रहा वो रिफॉर्म्स का इंतजार करता रहा हमें जिम्मेदारी दी गई और हमने बड़े रिफॉर्म्स जमीन पर उतारे गरीब हो बड़ क्लास हो हमारे मंचीत लोग हो हमारी बड़ती जती शहरी आबादी हो हमारे नवजवानों के सपने हो संकल्प हो अकांशाय हो उनके जीवन बड़लाव लाने के लिए रिफॉर्म का बार हमने चुना और मैं देश वाच्षियों को विश्वात दिनाना चा कि इसंत नहीं है हमारे रिफॉर्म की ये प्रतिबता है वो चार दिनिकी वहवाहि के लिए नहीं है हमारी रिफॉर्म की प्रक्रिया किसी मजबूरी में नहीं है देश को मजबूती देने के इरादे से हैं और इसलिए मैं आज क्या सकता हूं रिफॉर्म का हमारा मार्ग एक प्रकार से ग्रोप की ब्ल्यूप्रिंट मनी हुई है यह हमारा रिफॉर्म यह ग्रोप यह बड्लाव यह सिरफ डिबेट क्लब के लिए इंटलेक्श्वल सुसाइटी के लिए एक्षपर्ट लोगों के लिए सिर्फ चर्चा का विश्य नहीं है साथियों हमने राजनीति मजबूरी के कारण नहीं किया है हम जो गिल्टी कर रहे हैं और राजनीती का भागा गुना करके नहीं होते हैं हमारा एकी संकल्प होता है नेशन फर्ट नेशन फर्स रास्तहित सुप्रेम यह मेरा भारत महान बने इसी संकल्पों को लेकर के हम की बात आती है एक लंगा परिवेश आए अगर मैं उसकी चर्चा में चला जाओंगा तो साइद गंटों निकल जाएंगे लेकिन एक छोटा सा उधान देना चाहता हूं बैंकिंग शेत्र में जो रिफार्म हुआ अब सोचिए बैंकिंग शेत्र का क्या हाल था नो विकास होत आता न विश्वाद बढ़ता था उतना ही नहीं जिस प्रकार की कारणा में चले उसके कारण हमारे बैंक संकटों से गुजर रहे थे हमने बैंकिंग सेक्टर को मजबूत बना लेक लिए अनेक भी रिफार्म किये और आज उतका कारण हमारी बैंक विश्व में जो इनी बैंकों ने अपना स्थान बनाया है और जब बैंक मजबूत होती है तब फॉर्मल एकॉनोमी की ताकच भी बढ़ती है जब बैंक की व्यावस्ता बन जाती है जब सामाने घर्शास करके मध्यमवर के परिवार की जो रिक्वार्मेंट होती है उसको पूरा करने की सबसे ब मेरे नवजबानों का कभी पढ़ने के लिए एडुकेशन के लिए लोन चाहिए किसी को विदेश आने के लिए लोन चाहिए यह सारी बाते उसे संबभ होती है मेरे जो खुची है कि मेरे पशूपालग भी मेरे मजली पालन करने वाले भाई बहन भी आज बैंकों से लाब मुझे खुची है मेरे रेड़ी पट्री वाले लाखो भाई बहन आज बैंक से साथ जूड़ करके अपनी नई उचाईयों को प्राप्त कर रहे हैं और विकास की दिशा में वो भागीदार बन रहे हमारे हमारे लगूप्तियों के लिए तो बैंक एक सबसे बड़ी सहायक होती है उसको रोज मरा पैसों की जरूत होती है अपने नित्य मर्जिव प्रक्रगति के लिए और उस काम को हमारी मजबूत बैंकों के कारणा संबव हुआ है साथियों दुर्भागीदा हमारे देश हुए आजादी तो मिली लेकिन लोगों को एक प्रकार चे माई बाप कल्चर से घुजरना पड़ा सरकार के पास मांगते रहो सरकार के पास हाथ ठाल आते रहो किसी की सिफार इसके लिए रास्ते खोथे रहो वही कल्चर डेवलप हुआ था आज हमने गवर्णनस के इस मॉडल को बदला है आज सरकार साथ खुद लाभारती हितार्थी के पास जाती है आज सरकार खुद उसके घर गैस का चुला पहुँचाती है आज सरकार खुद उसके घर पानी पहुँचाती है आज सरकार खुद उसके घर बिजली पहुचाती है आज सरकार खुद उसको आर्थिक मदद दे करके विकास के नए आयामों को चरकार नेकले प्रेलित करती है पोसाइट करती है आग सरकार खुद नव जबान के स्किल डेवलप्मेंट के लिए अनेक भी कदम उठा रही है साथियों बड़े रिफॉर्म के लिए हमारी सरकार बहुत ही प्रतिवत का है और हम इसी के द्वारा देश में प्रगति की राह को चुनना चाहते हैं साथियों देश में नई व्यवस्ताइब बन रही है देश को आगे ले जाने के लिए अनेक भीत नीतियों को अनेक भीत पॉलिसिस को निरंतर बनाये जाए और नए सिस्टिम पर देश का भरोसा भी बढ़ता रहता है निरंतर बढ़ता रहता है आज जो 20-25 साल का नवजवान है जो 10 साल पहले जब 12-15 साल की उमर का नवजवान था उसने अपनी आखों के सामने ये बढ़लाब देखा है दस साल के फीतर फीतर उसके सपनों का आकार मिला है धार मिली है और उसके आत्मविश्वास में एक नई चेतना जगी है और बही देश का एक नया सामर्त के रुपे उभरना जो है दो आज बिश्व फर में भारत की साख बड़ी है भारत के प्रति देखने का नजरिया बड़ला है आज बिश्व में युवाओं के लिए संभावनाओं के द्वार खुले हैं रोजगार के अंगिनित नए अवसर ज फिसाइदा जादी के इतने सालों के बाद भी नहीं आये थे वाज उनके दर्वाजे पर दस्तक दे रहे हैं संभावनाएं बढ़ती गई हैं नए मोके बन रहे हैं मेरे देश के युवाओं को अब धीरे-धीरे चलने का इरादा नहीं है मेरा देश का नवजवान इंक्रिमेंटल प्रगति में भी स्वाथ नहीं करना ब्रादेश का नवजवान चलांग मारने के मूड में है वो चलांग मारके ने के नई शिद्वियों को प्राप्ट करने के मूड में है मैं कहना चाहूंगा भारत के लिए गोल्ड ने रहा है वेश्विक परिस्थितियों के तुलना में भी देखें ये गोल्ड ने रहा है ये हमारा स्वाणिम कालखंड है मेरे त्यार देश वाजियों ये आवसर हमें जाने नहीं देना ये मोका हमें जाने नहीं देना चाहिए और इसी मोके को पकड़ करके अपने सपने और संकल्पों को लेकर करके चल पड़ेंगे तो हम देश की स्वाणिम भारत की जो अपेक्षा और हमें बिक्सित भारत का 2047 का लक्ष हम पूरा करके रहेंगे हम सद्यों की वीडियो को तोड़ करके निकले हैं आज तुरिजम का खेत्र हो MS MS का खेत्र हो Education हो Health सेक्टर हो Transport सेक्टर हो खेती और किसानी का सेक्टर हो हर सेक्टर में एक नया आधुनिक सिस्टिम बन रहा है हम विश्व की Best Practices को भी आगे रखते हुए हम आमारे देश की परिश्चितियों के अनुसार आगे बढ़ना चाहते हैं हर सेक्टर में आधुनिक्ता की जरूरत है नयपन की जरूरत है टेक्णोलोजी को जोडने की जरूरत है और हर सेक्टर में हमारी नई नीतियों के कारण इन सारिक्षेत्रों में एक नया सपोर्ट मिल रहा है नई ताकत मिल रही है हमारे सारे अवरोध हटे हमारी मंदी से दूर हो हम पूरे सामर्जा के साथ चल पड़े खील उठे सपनों को प्रा करके रहे सिद्धी को हम अपने नीकड देखे हम आत्मसाथ करे उस दिशा में हम चलना है अब आप देखिए कितना बड़ा बड़ा वरा रहे मैं एकनम जमिनिस्टर की बात करू तक विमेन सेल्फ हिल्फ ग्रुप आज ड़स साथ मैं हमारे दस करोड बहने विमेन सेल्फ हिँ मैं जूडी है दस करोड नई बहले हमें गर्व हो रहा कि हमारे सामान ने परीवार की गाउं की 2,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 हमारे c.e.o आज दुनिया भर में अपनी धाग जमा रहे हैं भारत के हमारे c.e.o विश्य मोफशोह भर में अपनी धाग जमा रहे हैं हमारे लिए खुशी की बात है कि एक तरफ से 17 तरह मेरे सामान ने परिवार की माताय बहने लखपती दीदी बनती है मेरे लिए ये भी उतना ही गर्वी की बात है अब हमने सेलफेट गूर्प को दस लाग रुपे से बिस लाग रुपे देने का निरे किया है अब तंग नव लाग करोड रुपिये बैंकों के माध्यम से हमारे इन विमेंट सेलफेट गूर्प को मिले हैं और जिसके मदद से वो अपने अनेक वित कामों को भड़ावा रहे है मेरे साथियों मेरे नवजवान इस तरफ ध्यान दे स्पेस सेक्टर एक फ्यूचर है हमारे साथ जुड़ा हुआ एक महत्पूर प स्पेस सेक्टर को बांद के रखाता उसे हमने खोल दिया है हाँ सेंक्रो स्टार्ट अप स्पेस के सेक्टर में आ रहे हैं वाइपरन बनता जाता हमारा स्पेस सेक्टर भारत को एक शक्ति शाली राष्ट बनाने का एक महत्पूर अंग है और हम इसको दूर की सोच के साथ मजबूती दे रहे हैं आज प्रावेट सेटलाइट प्रावेट रॉकेट लांच हो रहे हैं ये गर्वे की बात हैं आज मैं कह सकता हूँ जम नीती सही होती है नियत सही होती है और पूर्ण समर्पन से राष्ट का कल्यान यही मंत्र होता है तो निश्चित प्रणाम हम प्राप्त करके रहते हैं मेरे प्यारे देश्वास्चियों आज देश में नए अवसर बने तब मैं कह सकता हूँ दो चीज़े और हुई जिसने विकास को एक गती दी है विकास को एक नई शलांग दी है और यह है पहला है आध्धूनिक इंफ्रास्टर का दर्वान हमने इंफ्रास्टर को आध्धूनिक बनाने की दिशा में बहुत बड़े कदम उठाए हैं और दूसरी तरफ सामान ये मानिवी के जीवन पे जो बादाएं है इस अब लिविंग का हमारा जो सपना है उस पर भी हमने उतना ही बल दिया है कि पीछले एक सब्सक्राrah अभूत पर्वां इनसे सेक्टर का भी कास हुआ है सिरेल हो रोड़ हो एरपोर्ट ओ कि पोर्ड हो गौन्मेंट करीक्टिविटी आ हो गाउं गाउं नए स्कूल बनाने की बात हो, जंगलों में स्कूल बनाने की बात हो, दूर सुदूर इलाकों में अस्पताल बनाने की बात हो, आरों के मंदिर बनाने की बात हो, मेडिकल कॉलेजों का काम हो अविश्मान आयरों के मंदिरों का निर्मान चलता हो साथ हजार से जाता अमरुत सरोवर बने हो जो लाग पंचायतों तक अप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचा हो नहरों का एक बहुत बड़ा जान बिछाया जा रहा हो चार करोर पके घर बनना गरीबों को एक नया आश्रे मिलना तीन करो नए घर बनाने के संकप के साथ आगे पढ़ने की हमारी कोशिज हो हमारा पुर्वी भारत नौर्थिष्ट उसका इलाका आज इंफ्रासेक्टर के लिए जाने जाना लगा है और हमने यह जो काया कल्प किया है उसका सबसे बड़ा जाप समाज के उन वर गोतल हम पोँचे हैं जब ग्रामिन सड के बहां बनी है जिन की तरब कोई देखता नहीं था जुस इलाकों को नहीं देखता था जिन गावों को नहीं देखता था दली थो, पीडी थो, सोची थो, वंची थो, पिचले हो, आदिवासी हो, जंगल पर रहने वाले हो, दूर सुधूर पहड़ों पर रहने वाले हो, सीवावर्ति स्थान पर रहने वाले हो, हमने उनकी आवश्यक्ता की पूर्ति किये हैं, हमारे मच्वारे भाईब्यानों की आ करकम में रहा है हमारी कारिशायली में रहा है और उस सबसे सबसे बड़ा लाब मेरे युवाओं को होता है उनको नएने अवसर मिलते हैं नएने शेत्र में कदम रखने का उसके लिए संभावनाय मन जाती है और वही तो सबसे ज़्यादा रोजगार दे रहा है और सबसे ज़्यादा रोजगार प्राप्त करने का अवसर इनी समय में उनको मिला है हमारा जो मद्दमबर के परिवार है मद्दमबर के परिवार को क्वालिटी ओफ लाइफ वो स्वाभावी को इसके नेगले हम निरंत प्यात करते हैं और मैंने तो सपना देखा है कि 2047 जब विक्सित भारत का सपना होगा तो उसकी एक ही काई ये भी होगी कि सामान्य मानवी के जीवन में सरकार की दखले कम हो जहां सरकार की जरुत हो बहां अभाव रहो और जहां सरकार की बेवकारण प्रभ मेरे प्यारे देश्वासियों हम जरुत छोटी छोटी जरुतों पर भी ध्यान देते हैं हम चोटी छोटी आवसक्ताओं पर ध्यान देते हैं और उसको लेकर हम चलते हैं चाहे हमारे गरीब का घर का चूला जलता रहे गरीब की मां को कभी आंसु पी करके सोना न पड़े और इसके लिए मुप्ति इलाज की योजना हमारी चल देए बिजली पानी गैस अब सेच्चुरेशन के मूड़ पर है और जब हम सेच्चुरेशन की बात करते हैं वो शत्र प्रतीशत होता है जब सेच्चुरेशन होता है तो उसको जातिवाद का रंग नहीं लगता है जब स सीवन में सरकार की दखल कम हो उस दिशा में हमने हजारों कम्प्लाइंसिज के लिए सरकार सामाने मानवी पर बोज दालती थी उन सारे कम्प्लाइंसिज को दूर किया हमने देशवाद्शियों के लिए देश हजार से जादा कानूनों को खत्प कर दिया ताकि कानूनों की जंजाल के निदे स्वाथियों को फस्तना न पड़े हमने छोटी-छोटी घल्थियों के कारण ऐसे कानूं बने थे उनको जेल बहतर तकेल दिया जाए थे हमन Departat memories कारणों से जेल जाने के जो परंप्राई थी उन सारे कानूनों को नश्ट कर दिया और कानून को जेल बेजने के प्रावदान को व्यवस्ता से बाहर कर दिया है आज हमने जो आजादी के विरासत के गर्व की बात हम जो करते हैं सद्यों से हमारे पास जो क्रिमिनल लौ थे आज हमने उसको नए क्रिमिनल लौ जिसको हमने नयाई सहीता के रूप में और जिसके मूल में दन नहीं पर नागरीक को न्याए इस भाव को हमने प्रबल बनाया है इज अफ लिविग बनाने दिए देश को याफ इमगिशन में काम करे हर लेवल पर मैं सरकार के प्रतिनिदों का आहवान करता हूं मैं जन प्रतिनिती वो किसी भी दल के क्योंन हो, किसी भी राज्य के क्योंन हो, सबसे आगर करता हूँ, कि हमने एक mission mode में, ease of living के लिए कदम उठाने चाहिए, मैं हमारे युवाओं को, प्रोफेशनल्स को, सब को मैं कहना चाहता हूँ, आप अपने स्थान सान पर जहां पर आपको छोटी-छोट दिक्कते होती है, आप उसके solution को लेकर के सरकार को चिठी लिखते रहिए, सरकार को बताईए, कि बिना कारण की कठिनाई आए, उसको दूर करने से कोई नुक्सान नहीं है, मैं पक्का मानता हूँ, आज सरकारे सम्मेधन सिल है, हर सरकार स्थानिय स्वाराज की समस्ता होग या राजय सरकार होगी, या केंदर सरकार होगी, उसको तवज्जु देगे, गवर्नेंस में रिफॉम्स, यह हमें विक्सित भारत एट पेंटी फोर्टी सेवन के सपने के लिए, हमने उसको जोर लगा करके आगे बढ़ाना होगा, ताकि सामान ने मानवी के जीवन में, अ अवकास ही अवकास पैदा हो, रुकावटे खत्म ही खत्म होती चली जाए, नागरीकों का डिग्निटी ऑप सिटीजन, नागरीकों के जीवन में सम्मान मिले, डिलिवरी के समझ में, कभी किसी को यह कहने के मौबद नाया, कि यह तो मेरा हक ठक मुझे मिला नहीं, उसको ख पर करीब करीब, तीन लाख समस्ताय काम करिये, चाए पंचायत हो, नगर पंचायत हो, नगरपाली का हो, महानगरपाली का हो, यूटी हो, स्टेट हो, डिस्टिक हो, छोटी मोटी तीन लाख करीब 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 काईयां है, अगर ही हमारे तीन लाख काईयों को मैं आज आव करता हूं कि अगर आप साल में अपने स्तर्पन जिन चीजों की जरूत है सामान ने मानविक लिए दो रिफॉर्म करें जादा नहीं कह रहा हूं मेरे साथियों एक पंचा है तो यह राज्य सरकार हो कोई भी भागो सिरफ एक साल में दो रिफॉर्म और उसको जमीन पर उतारे आप देखिए हम देखते ही देखते ही एक साल में करीब करीब 25-30 लाख रिफॉर्म कर सकते हैं जब 25-30 लाख रिफॉर्म हो जाए तब सामान ने मानविका विश्वास कितना बढ़ जाएगा उसकी शक्ति राज को नहीं उचाई पर ले जाने में कितनी काम आएगी और इस के साथ आगे है और सामान ने मानविकी जरूत चोटी-चोटी जरूत होती है पंचायट लेवल पर भी वो मुसीबते जेल रहा है उन मुसीबतों से मुक्ति दिलाएं तो मुझे पक्का भी स्वास है कि हम सपनों को पार कर सकते है कि मेरी प्यारी देश स्वासियों आदेश आकांग्षाओं से भरा हुआ है हमारे देश का नवजवान नई सिद्यों को चुमना चाहता है नए नए सिखरों पर कदम रखना चाहता है और इसलिए हमारी कोशिज है हर स्टर में कारिये को हम गती दे तेज गती दे और उसके बारा पहले हम हर सेक्टर में नए आउसर पैदा करें दूसरा इस बदलती हुई ववस्ताओं के लिए जो सपोर्टिम इंफ्रसक्टर चाहिए उन इंफ्रसक्टर पर हम बदलाव के मजबूती देने के दिज़ा में काम करें और तीसरी बात है नागरीकों की मुल्भूत दिज़ाओं के विशह में हम प्रात्विक्ता दें उसको बल दें इन तीनों भारत में एक एस्प्रेशनल सुसाइटी का निर्माण किया है और उसके पन्राम सरूप आज समाज खुद एक विश्वास से भरा हुआ है हमारे देश वाचों की आकांशा है उनका एस्प्रेशन्स हमारे नव जबानों की उर्जा हमारे देश के सामर्थ के साथ जोड़ करके हम आगे बढ़ने की एक लड़क ले करके चल रहे मुझे पीश्वाद है रोजगार और स्वरोजगार नए रिकॉर्ड के आउसर पर हम काम किया है प्रति व्यक्ति आज आज दोगुनी करने में हम सभल हुए है ग्लोबल ग्रोथ में भारत का योगदान बढ़ा है भारत का एक्पोर्ट लगातार बढ़ रहा है विदेशी मुद्रा भंडार लगातार बढ़ा हुआ है पहले से दोगुना पहुँचा है ग्लोबल संसानों का भारत के प्रति भरोसा बढ़ा है मुझे विश्वात है भारत की दिशास ही है भारत की गती तेज है और भारत के सपनों में सामर्त है लेकिन इस सब के साथ संबेदन सिल्का का हमारा मार्ग हमारे लिए उर्ज्या में एक नई चेतना भरता है ममभाव हमारे कारे के शैली है समभाव भी चाहिए ममभाव भी चाहिए उसको ले करके हम चलना है साथियों मैं जब करोना काल को याद करता हूँ करोना की वेश्विक महमारी के भीश सबसे तेजी से एकोनोमी को बहतर बनाने वाला कोई देश है तो वो देश भारत है तब लगता है कि हमारी दिशा सही है जब जात पात मत पंत उपर उठकर हर गर्तिरंगा फैराये जाता है तब लगता है देश की दिशा सही है आज पुरा देश तिरंगा है हर गर्तिरंगा है न कोई जात है ना कोई पात है, ना कोई ऊंच है, ना कोई नीच है, सभी भार्ती है, यही तो हमारी दिशा की ताकत है, जब हम 25 करों लोगों को गरीबी से बाहर निकालते हैं, तब हमारा विश्वास पक्का हो जाता है, कि हमने गतीव को बराबर मैंटेन किया है, और सपनों को साकार करना दूर नहीं है जब सो से अधिक आकांशी जिले अपने राज के अच्छे जिलों की परदा कर रहें बराभी कर ले लगे हैं तो हमें लगता है कि हमारी दिशा और गती दोनों सामर्दवान है जब हमारे उन आधिवासिसाथियों को वो मदद मिलती है पीम जन्मन के द्वारा उनको जो जो दिना ही पहुँची थी आबादी बहुत छोटी है लेकिन बहुत दोग सुर्दूर इलाकों में छुट पुट पुट परिवार रहते हैं हमने उनको खोच के निकाला है उनके ल संवेदन्सिल्धा से जब काम करते हैं संतोष कितना मिलता है कि वर्किंग मुमेंन के लिए लिए पेड मेटनिटी यह बारा हफ्ते से बढ़ा करके 26 हपते कर देते हैं तब नारी का सम्मानी करते इतना नहीं है नारी के प्रति ये संवेदन सिल भावते निर्णे करते इतना नहीं लेकिन उसके गोद में जो बच्चा पला है न उसको एक उत्तम नागरिक बनाने के लिए मा की जो जरूरत है उसमें सरकार रुकावट न बने इस संवेदन सिल भावना से उस दिनने को हम करते हैं जब मेरे दिव्यांग भाई बहन भारतिये साइन लेंग्वेज की बात हो या तो सुगन में भारत का भियान हो उसको लगता है कि मेरी भी डिगनीटी है मेरे पते संवा सा बेश के दागरिक संवान के भाव से देखता ह झाए और पेराधुम्पिक मैं तो हमारे खिराड़ी नहीं नहीं ताकत दिखाने लगे हैं तब लगता है कि जो मैरे ममवाव है हम सब का ममवाव है उसकी टाकत दजर आती है हमारे इस ट्र्रांजेंडर समाज के पति हमतित संवाद्रा के साथ नेडूर बना रहे हैं हमने एक कानून बना रहे हैं उनको संबान का जीवन देने के लिए हम प्यास कर रहे हैं तब बड़लाव के हमारी दिशा सही दिखता है सेवा भाव से किये गए इन कामों का जो त्रिवीत बार्गों से हम चले हुए इन कामों का एक सीधा सिधा लाव आज उसके परड़ाम के रूप में हमें नजर आ रहा है साड़ साल बाद लगातार तीसरी बार आपने हमें देश सेवा का मोका दिया है मेरे 140 करोर देश वाती आपने जो आशिरवाद दिये हैं उस आशिरवाद में मेरे लिए एक ही संदेश है जन जन की सेवा हर परिवार की सेवा हर छेत्र की सेवा और सेवा भाव से समाज की शक्ति को साथ ले करके विकास की नई उचाईयों पर पहुंचना 2047 विक्सित भारत के सपने को ले करके चलना उसी एक संदेश को ले कर मैं आज लाल किले की प्राचीर से हमें आशिरवाद देने के लिए मैं कोटी कोटी देश वाचियों का सर जुका करके आभार व्यक्त करता हूँ मैं उनके प्रती नत मस्तक होता हूँ और मैं उनको विश्वाद दिलाता हूँ कि हमें नई उचाईयों को नए जोस के साथ आगे बढ़ना है हमें सिर्फ जो हो गया है वो संतोश मान करके बैठने वाले हम लोग नहीं है वो हमारे समस्कार में नहीं है हम कुछ और करने के लिए कुछ और आगे बढ़ने के लिए और कुछ और नहीं उचाईयों को पार करने के लिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं विकास को सम्रुद्ध को सपनों को साकार करने को संकल्पतों ले जीवन खपाने को हम अपना स्वभाव बनाना चाहते हैं, देश वाथियों का स्वभाव बनाना चाहते हैं, मेरे पैरे देश वाथियों, आज नई सिख्षा नीती, बहुत एक मात्रों में कई राचों ने उसको अच्छा इनिसेटिव लिये हैं, और उसके कारण, आज एक 21 सदी के अनुरूप हमारी सिख्षा व्यवस्ता को जो हम बल देना चाहते हैं, और विप्सित भारत के सपने के लिए जिस प्रकार से मारव समू तयार करना चाहते हैं, नई सिख्षा नीती बहुत बड़ी भूमी कादर हैं, मैं नहीं चाहता हूँ, कि मेरे देश के नौजवानों को अब विद सिख्षा व्यवस्ता का विक्सित करना चाहते हैं, कि मेरे देश के नौजवानों को विदेश जाना न पड़े, मेरे मध्यंबर गिये परिवारों को लाखो करोर उर्प्या खर्च करना न पड़े, इतना ही नहीं, ऐसे संसान निर्मान हो, ताकि विदेशों से लोग भारत के अंदर मुह मुढ़े, अभी अभी हमने बिहार का हमारा गवर प्रदित्यात रहा है, नालंदा उनिवर्सिटी का अपना निर्मान किया है, फिर से एक बार नालंदा उनिवर्सिटी काम करना शुरू कर दिया है, लेकिन हमें सिख्षा के छेत्र में फिर से एक बार सदिय उस नालन्दा स्प्रीड को जगाना होगा उस नालन्दा स्प्रीड को जीना करकर बड़े विश्वात के साथ विश्वगी घ्यान की परंपराओं को नहीं चेतना देने का काम हमें करना होगा मुझे पुका विश्वात है कि नई शिक्षानिती ने मात्रु भाषा पर बल दिया है मैं राज्य सरकारों से कहूंगा मैं देश की सभी समस्थानों से कहूंगा कि भाषा के कारान हमारे देश की टैलेंट को रुकावट नहीं आनी चाहिए बाषा अब रुद्द नहीं होनी चाहिए मात्रु भाषा का सामर्थ हमारे देश के छोटे-छोटे गरीब से गरीब मा के बेटे को भी सपने पूरा करने का ताकत देता है और इसलिए हमने हमारी मात्रु भाषा में पढ़ाई जीवन में मातरु भाषा का स्थान परिवार में मातरु भाषा का स्थान उसकी और हमें बल देना होगा मेरे प्यारे देशवासियो जिस प्रकार से आज बिश्वका न बड़लाओं नजर आ रहा है और सब जाकर के स्कील का महत्व बहुत बढ़ गया है और हम skill को और नहीं एक तागत देना चाहते हैं हम industry 4.0 को धान मेरा करके हम skill development चाहते हैं हम जीवन के हर खेत्र में हम agriculture sector में भी capacity building करके देने के लिए skill development चाहते हैं हम तो हमारा सभाई का खेत्र हो उसमें भी एक नए skill development की और बल देना चाहते हैं और हम कि की लीडिया प्रोग्रेम को बहुत व्यापक रूप से इस पार ले करके आए बजेट में भी इसका बहुत बड़ा इस बजेट में इंटर्शिप को भी हमने बल दिया है ताकि हमारे नव जवानों को एक experience बिले उनकी capacity building हो और बाजार में उनका ताकत दिखाई दे उस पकार जो मैं स्कील युवानों को तयार करना चाहता हूं और दोस्तों आज विश्व की परितित को देखते हुए मैं साप साप देख रहा हूं कि भारत का skilled manpower जो है हमारा skillful जो नवजवान है वो ड्लोबल जॉब मार्केट में अमपनी दमक बनाएं हम उस सपने को ले करके आगे चल रहे हैं साप क्यों विश्व दिश्टेजी से बदलता है जीवन के हर शेत्र में science और technology का महत्मय बढ़ता चला जारे बाला है हमें science को बहुत बढ़ देला के अवश्यक्ता है और मैंने देखा चंद्रयान की सफलता के बार हमारे school college के अंदर science और technology के प्रती एक नई रूची का मात समण बना है नई दिल्चस भी बड़ी है तब हमारे सिक्षा संसानों ने यह जो मनोभाव बना है उसको नर्चर करने के लिए आगे आना होगा भारत सरकार ने भी research के लिए support बढ़ा दिया है हमने जादा से जादा चैस थापित किये हैं हमने national research foundation बना करके हमने उसको एक का ताकि research को लेकर के निरंतर बल मिले और यह research foundation उसकाम को करे बड़े गर्व की बात है कि बजेट में हमने एक लाग करोड रुपिया research और innovation के लिए हमने देने का निरने किया है ताकि हमारे देश के नवजवान के पास जो आइडियास है उस आइडियास को हम जमीन पर उतार साथियों आज भी हमारे देश में मेडिकल एजुकेशन के लिए हमारे बच्चे बाहर जा रहे हैं कि वैज़ा का हमेरे बहुत ज्यादा था मत नमबर के परिवार के उनके लाखों करोड और उनके खर्च हो जाते हैं और तब जाकर के हमने पिछले दस साल में मेडिकल सीटों को करीब करीब एक लाग कर दिया है आज मैं करीब करीब पच्चीस हजार युवा हर साल विदेश में मेडिकल एजुकेशन के लिए जाते हैं और ऐसे ऐसे देश में जाना पढ़ रहा है कभी कभी क्यों मैं सोच सुलता हुद धहरान हो जाता हूं और इसलिए हमने ताई किया है कि अगले पांच साल में मेडिकल लाइन में पच्चतर हजार नई सीटे बनाई जाएगी मेरे प्यारे देश वातियों विक्सिद भारत 2047 वो स्वस्त भारत भी होना चाहिए और जब स्वस्त भारत हो तो आज जो बच्चे हैं उनके पोशन पर आज से ध्यान देने के जरूर है और इसलिए हमने विक्सिद भारत की जो पहली पीडी है उनकी तरब विशेद ध्यान दे करके हमने पोशन का एक भ्यान चला है हमने रास्टिये पोशन मिशन चुरू की आए पोशन को हमने प्रात्विक्ता दी है मेरे प्यारे देश वातियों हमारी कृषी व्यवस्ता को करना बहुत जरूरी है समय की मांग है हम सदियों से जिस परमत्वरता में दबे हुए है जकड़े हुए है उससे मुक्ति पानी होगी और हमारे किसानों को उसके लिए मदद भी दे रहे हैं हम उसको टांस्फरम करने के दिशा में लगातार काम करते आए हैं आज आशान भरुन दे रहे हैं किसानों को कि कि किसान जो पैदावर करता ह। उसको वेलेव अडिशन के लिए हम काम कर रहे हैं उसके लिए मार्केटिंग के लिए पूरा प्रबंध करते हैं उसको end to end हर जगा पे hand holding की विवस्ता हो उद्धिशा में हम काम कर रहे हैं आज जब धर्ती माता के प्रती सारा विश्व चिंतित है जिस प्रकार जे उर्वरक के कारण हमारी धर्ती माता की शहद दिनो दिन विगरता जा रही है हमारी धर्ती माता की उत्पाचक तक शमता खतम होती चली जा रही है कम होती चली जा रही है और तो समय मैं मेरे देश के लाखों किषानों का अभार विक्त करना चांता हूँ जिनोंने प्राकृतिक खेती का रास्ता चुना है और हमारी धर्ती माता की सेवा करने का भी उन्होंने बिड़ा उटाया है और इस बाद बजेट में भी हमने प्राकृतिक खेती को बल देने के लिए बहुत बड़ी योजनाओं के साथ बहुत बड़ा बजेट में प्रावधान किया है मेरे प्यारे देश्वासियों अद दुनिया के स्थिती मैं देखता हूं पुरा विश्व होलिस्टिक हेल्ग केर की तरब मुड़ा है और तब उनको और गनिक फूर यह उनकी प्रसंपसंद बनी है आज विश्व के लिए और गनिक फूर का अगर कोई फूर बास्केट बन सक सकता है मेरा देश बन सकता है और इसलिए हम आने वाले दिनों में उस सपने को ले करके आगे चलना चाहते हैं ताकि आर्गनिक फूर की जो विश्व की मांग है उस आर्गनिक फूर का बास्केट हमारा देश कैसे बने किसानों का जीवन आसान बने गाउं में टॉप लास इंटरेट कनेक्टिविटी मिले किसानों को स्वात्र सुविदाय मले किसान के बच्चों को पढ़ने के लिए स्मार्ट स्कूल अवेलेबल हो किसान के बच्चों को रोजगार उपलगत हो छोटी छोटे खेती के टुकणों पर पुरा परिवार आज जीना बड़ा मुश्किल हो रहा है तब उनके नव जबानों के लिए वो स्कील मिले ताकि उनके नए रोजगार मिले नए आयके साधन बने इसका एक comprehensive प्रयास हम कर रहे हैं बीते बर्षों में व्यमें लेट डेवलेप्मेंट मोडेल पर हमने काम किया है इनोवेशन हो एंप्लॉइमेंट हो एंट्रेप्रिनर्शिप हो हर सेक्टर में महिलाओं के कदम बढ़ते जा रहे हैं महिला जो भागी जारी बढा रही इसा नहीं महिला है नेत्रुत्य दे रही है आज अनेक खेत На मैं आज हमारे रक्षा खेत्व में देखिया हमारा Air Force हो हमारी आर्मी हो हमारी नेवी हो हमारा स्पेस सेक्टर हो आज हमारी महिलाओं का हम दम खम देख रहें देश के लिए लेकिन दूसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती है और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूँ एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा कि हमारी माताओ बेहनों बेटियों के प्रती जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रती देश का अक्रोष है जन समयने का अक्रोष है इस आक्रोष को मैं महसूस कर रहा हूँ इसको देश को समाज को हमारी रवंच सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद्ध अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो राक्ष्यसी कृत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलाकार की महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती है तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्ष्यसी मनोवृत्ति व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है कोंणे में कहीं पढ़ा रहता है अब समय की मांघ है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा होता की ऐसा पाप करनेवालो को भी दर पैदा हो कि ये पाप करने की हालत Isaiah होती है कि फांशी पर लडगना पड़ता है कि और मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत जरूरी है कि मेरे प्यारे देश स्वासियों हमारे देश में ऐसी एक आत्र बन गई थी सभाव से हम देश को कम आखना देश के प्रति कि गवरों के भाव का अभाव होना यह पता नहीं क्यों हमारे जहन में गुज गया था और हम तो कभी कभी तो लेट आए तो कैसे इंडियन रहे शर्म के साथ हम बोल देते हैं कि देश को इन चीजों से हमने बाहर लाने में सफलता पाई कि किसी जमाने में कहां जाता करे खिल दुनिया के बाजार में अपनी थमग लेकर के पहुंच रहा है कि फिलोने अमरे एक्सपोर्ट होने शुरू हुए तो यह जमाना था हम मोबाईल फॉन इंपोर्ट करते थे आज मोबाईल फॉन कि का मैनुफेकिंग का इको सिस्टिम बना है बहुत बड़ा हब बना है और मोबाईल फॉन दुनिया में एक्सपोर्ट करने लगे हैं यह भारत की ताकत है सांत्यों भविश्च के साथ सेमी कंड़क्टर जुड़ा हुआ है आदुनिक टेक्माजियों जुड़ी है यह जुड़ा हुआ है हमने सेमी कंड़क्टर मिशन पर काम शुरू किया है हर उप और हम एंड-to-end solution दुरिया को देने की ताकत रखते हैं और हम उसको को साथ को एक जमाना हम देखा है तूजी के लिए हम कैसा जंगर्श करते थे आज हर उपकरन में हम देख रहे हैं हम तेजी से आगे बढ़े और फायुजी चिस तेजी से पुरे देश में रोल आउट इफ्रतान के करीकरी सेफिक च्षेत्रों में पुरूच गया वीश्वे में तेज केति थे पहुचे अनए में हमागे यह हुआ और देश साथियों में रूखने वाले नहीं है तेजित भूबर रूजोन में मंझुर नहीं है ए पर अबीसे मिशन बर्ड में काम कर रह रहे ह और विश्व हैं हम उसमें भी अपनी धमक जवाएंगे यह मैं विश्वा से कहता हूं मेरे पहरे साथ यहों कि डिफेंस सेक्टर है हमारी आदत हो वेजी है कि डिफेंस बजेट कितना ही क्यों हो लेकिन कभी को सोथता नहीं था कि डिफेंस बजेट बढ़ा तो जाता कहा है डिफेंस बजेट विदेशों से खरीजी में चला जाता था अब हम चाहते हैं हम आत्मनिरफर बने और मैं हमारी डिफेंस फोर्सिस का रदेश से दनिवाद करता हूं उन्होंने हजारवे सी चीजे लिस्ट करती है उन्होंने ताइक किया है कि हम विदेश से नहीं कि राष्ट के लिए जीना क्या कहते हैं जी हमारे सेना के जमानों दिखाया है और उसके कारण डिफेंस के सेक्टर में हम आत्मनिरफर होते चले जा रहे हैं आज डिफेंस मैनिफेक्टरिंग में भारत के पहचान बनिये और मैं आज खुशी चे कह सकता हूं कि जो देश कभी डिफेंस के हर छोटी मोटी चीज बारते लाता था आज दीरे दीरे दुनिया के कई देशों में हम जो डिफेंस के एक्विप्मेंट मैनिफेक्टर कर रहे हैं वो हम एक्सपोर्ट करने लगे हैं दुनिया में डिफेंस मैनिफेक्टरिंग हब के रुप में हम दीरे दीरे उभर रहे हैं हम manufacturing खेत्र को बढ़वाद देना चाहते को गिर्योजगार के लिए सर्वादिक आवश्यक है आज PLI स्कीम को बहुत बड़ाई सफलता मिली है FDI reforms उसने भी हमें बहुत बड़ी ताकत दी है MSMS को बहुत बड़ा बल मिला है नई व्यवस्ताय विक्सित हुई है और उसके काण हमारा manufacturing sector हम दुनिया का manufacturing hub बने जिस देश के पास इतिनी नवजवान शक्ती हो जिस देश के अंदर ये सामर्त हो हम manufacturing की दुनिया में भी industry 4.0 में हम बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे जाना चाहते है और इसके लिए आवश्चे skill development उस पर भी हमने बल दिया है और skill development भी हमने नए model ताई किये है हमने जन भागी दारी को जोड़ा आए ताकि तुरंद requirement के नुसार skill development हम कर सके और मुझे भी स्वास है मैं लाल के लिए की प्राचित से कह रहा हूँ वो दिन दूर नहीं होगा जो भारत industrial manufacturing का हब होगा दुनिया उसकी तरफ देखती होगी आज विश्व की बहुत बड़ी कंपनियां भारत में निवेश करना चाहती है यह चुनाओं के बाद मैंने देखा है मैंने तीसरे कारकाल में जितने लोग मुझे मिलने के लिए मांग कर रहे वो ज्यादातर निवेशक लोग है विश्व भरके निवेशक है वो आना चाहते हैं भारत में निवेश करना चाहते हैं एक बहुत बड़ा golden opportunity मैं राज्य सरक स्वारों से आग्रा करता हूं कि आप निवेशकों को आकर सित करने के लिए स्पष्ट निती निधारित कीजिए गुड गवर्नन्स का अस्वासन दीजिए लॉइन और सिचुएशन के लिए उनको भरोसा दीजिए हर राज्य एक तंद्र स्परधा में आगया आए राज्य और राज्य के बीच निवेशकों को खींचने के लिए इस परदा होनी चाहिए निवेशकों को लिए ताकि उनके राज्य में निवेशक आएंगे उनके राज्य के नवजवानों को स्थानिय रूप से आउसर मिलेगा रोजगार का आउसर मिलेगा नीतियों में परिवर्त होंगे जितने जादा प्रयास करेंगे जो निवेशक आ रहे हैं वो कभी भी वापिस नहीं जाएंगे सिर्फ बारत सरकार से कामेद होता नहीं है राज्य सरकारों की बहुत बड़ी आवश्यक्ता होती है क्योंकि जो भी प्रोजेक्ट लगने वाला उस राज्य में लगने व बनता है कि हमारी पुरानी आदते छोड़ करके स्पस्ट नीती के साथ हम आगे आएं देखिए आपको परणाम अपने राज्य में दिखाई देगा और आपका राज्य भी चमक उठेगा यह मैं आपको विश्वाद देता हूं साथियों भारत अपनी बेस्ट क्वालिटी के लिए पहचानी जाए यह बहुत जरूरी है अब विश्वा के लिए हमें डिजाइन का शेत्रा डिजाइन इन इंडिया इस पर हमने बल देना हमें कोशिज करनी है अब इंडियन स्टांडर्ड इंटरनेशनल स्टांडर्ड बनने चाहिए इंडियन स्टांडर्ड इंटरनेशनल स्टांडर्ड बनेंगे तब हमारी हर चीज को सहता से महर लग जाए और यह हमारे production की quality पर निर्भर करेगा, हमारी सेवा की quality पर निर्भर करेगा, हमारे approach की quality पर निर्भर करेगा, और इसलिए हमें quality पर बल दे करके आगे बढ़ना है। मैं देख रहा हूँ, gaming की दुनिया का बहुत बड़ा market खड़ा हुआ है। लेकिन आज भी gaming की दुनिया पर प्रभाव, खास करके उन खेलों को बनाने वाले लोग, प्रोड़क करने वाले लोग, विजेशी कमाई होती है। भारत के पास बहुत बड़ी विरासत है। हम gaming की दुनिया में बहुत नई टैलेंट को लेकर के आ सकते। विश्व के हर बच्चे को हमारे देश के बनी हुई gaming की और आकरिशित कर सकते। मैं चाहता हूँ कि भारत के बच्चे, भारत के नवजवान, भारत के IT प्रोफेशनल्स, भारत के AI के प्रोफेशनल्स, वे gaming की दुनिया को लीड करें। खेलने में नहीं, gaming की दुनिया में हमारे प्रोडक्ट पूरे विश्व में पहुंचने चाहिए और पूरी दुनिया में हमारे एनिमेटर्स काम कर सकते हैं, एनिमेशन की दुनिया में हम अपनी दाग जमा सकते हैं, हम उस दिशा में काम करें। मेरे पहरे देश वासियों आज विश्व के अंदर ग्लोबल वार्मिंग क्लाइमेट चेंज हर खेत्र में चिंता और चर्चा का विश्य रहता है भारत ने उस दिशा में काभी कदम उठाए हैं अब विश्व को आस्वस्त करते रहे हैं और शब्दों से नहीं अपने कारियों से प्रात्व परणामों से हमने विश्व को आस्वस्त भी किया है और विश्व को आश्चेरिय चकीज भी किया है हम ही हैं जिन्हों ने सिंगल यूज्ट प्लास्टिक पर प्रतिवन लगा है हमने renewable एनर्जी पर विस्तार किया है हमने renewable energy को एक नहीं ताकत दी है आने वाले कुछ वर्षों में हम नेड जीरो फ्यूचर के और आगे बढ़ रहे हैं मुझे आद है पैरिस एकोर्ड मैं जिन देशों ने अपने लक्ष निर्धारित किये थे आज मैं लाल के लिए की प्राचिर से मेरे देश वाच्छों की ताकत दुनिया को बताना चाहता है मेरे देश के समूँगे जो नहीं कर पाएं तो मेरे देश के नागरिकों मेरे देश वाच्छों ने करके दिखाया है लिए पैरिस एकोर्ड के अंदर जो टार्गेड हमने ताय किये थे उन टार्गेड को को समय से पहले पूरा करने वाला जी 20 देश्टों के समूं में अगर कोई है तो एक मात्र मेरा हिंदुस्तान है एक मात्र मेरा भारत है और इसले गर्व होता है सातियों रिन्यूबल एनर्जी के टार्गेट हमें पूर गए हम 20-30 तक रिन्यूबल एनर्जी को 500 गीगावट तक ले जाने के लिए मकसद से काम पलपना कर सकते हैं कि कितना बड़ा लक्ष है दुनिया के लोग सिर्फ 500 गीगावट शब्द सुनते न तो मेरी तरफ ऐसे ऐसे देखते हैं लिगनाच मैं विश्वात से कह रहा हूं देश्वाचियों को इस लक्ष को भी हम पूरा करके रहेंगे और यह मानमजा तो एमिशन का लक्ष लेकर करके हम चलता हैं साथ को पी-एम सुर्यगर मुप्त बिजली योजना उसको एक नई ताकत देने वाली है और यह बड़लाव का फल मेरे देश के सामाने परिवार को मिला विश्वाच करके मेरे मध्यमपर को मिलेगा जब उसका बिजली का मुप हो जाएगा इलेक्ट्री वेहिकल उसके मांग बढ़ती जा रही है जब पी-एम सुर्यगर योजना से वो बिजली उत्पादन करता है सुर्य से तो उसका वेहिकल का प्रवास का खर्चा भी वो कम कर सकता है साथियों हम ग्रीन हाइड्रोजन मिशन लेकर के एक ग्लोबल काम है हम चाना चाहते हैं और यह सारे जो प्रयाद चल रहे हैं क्लाइमेट की चिंता तो ही है लोबल वार्मिक की चिंता है लेकिन इसके अंदर ग्रीन जॉब्स की बहुत बड़ी संभावना है और इसलिए आने वाले कालखंड में ग्रीन जॉब्स का महत्वा बढ़ता आ हैं मेरे प्यारे देश्वासियों आज हमारे साथ इस तिरंगे जंडे की नीशे वो नवजवान बैठे हैं जिन्नों ने ऑलेंपिक की दुनिया में भारत का पर्चम लहराया मैं मेरे देश के सबी अथलेट्स को मेरे देश के सबी खिलाडियों को एक सो चालिस करोर देश्वासियों की तरब से बढ़ाई देता हूँ और हम नए सपने नए संकल्प अचनतिक पुर्शात के साथ नए लक्षों को हासिल करने के लिए आगे बढ़ेंगे ऐसा में विश्वास के साथ उनको शुपकामनाई भी देता हूँ आने वाले कुछ दिनों में भारत के एक बहुत बड़ा दस्ता परालेंपिक के लिए परिश जाना के लिए रवाना होगा मैं मेरे सभी परालेंपिक खिलाडियों को भी रुदेश से बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ साथ यो भारत ने जी 20 को ऑर्गनाईज किया हिंदुस्तान के अने एक शहरों में ऑर्गनाईज किया दोस्ते से जादा इवेंट किये पूरे भिश्व में G20 का इतना बड़ा व्याप, इतना बड़ा कारिकम कभी नहीं हुआ, इस बार हुआ, इसने एक बाद सित्य कर दी है कि भारत में बड़े से बड़े काम कारिकम और्गनाइज़ करनी की ताकत है। कि धर्ति पर हो इसके लिए हम तयारी कर रहे हैं उसके लिए हम आगे दो कि साथियों कि समाज के आखरी तपके के जो लोग हैं यह हमारा सामाजिक दाइक को है अगर कोई पीशे रह जाते हैं तो हमारी आगे बढ़ने की गति कम कर देता है और इसलिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो भी सफलता तब मिलती हैं पीशे वाले को भी साथ साथ आगे ले आए और इसलिए हम सब कब दाइत्व बनता हैं कि हमारे समाज में आज भी जो खेत्र पीशे रह गए हैं जो समाज पीशे रह गए हैं जो लोग पीशे रह गए हो हमारे छोटे साथ ही हो हमारे कामगार लोग हो इन सब को हमें बराबरी में लाने के लिए हमारे बराबर लाने के लिए बरपूर प्रयास करना है लेकिन अब गती पकड़ गई है अब लंबे दिन तक हमें वो करना नहीं पड़ेगा बहुत जल्द तो हमारे पास पहुंच जाएंगे हमारी बड़ाबरी में आजाएंगे, हमारी ताकत बहुत बढ़ जाएगी, और बड़ी संबेदना के साथ, हमें इस काम को कर रहे हैidad और इसके लिए एक बहुत बड़ा आउसर आ रहा है मैं मानता हूं सम्वेदन सिल्टा की दर्ष्टी से इससे बड़ा आउसर क्या हो सकता है हमें पता हैं 1857 के स्वातंत संग्राम के पहले भी अंग्रेजों के ना को दम करने वाला हमारा देश का एक आधिवासी वक्त था 20-22 साल की उमर में उसने अंग्रेजों के ना को दम ला दिया था जिसको आज भगवान बिर्षा मुंडा के रुप में लोग पूजा करते हैं भगवान बिर्षा मुंडा की 150 वी जैंती हा रही थे हम सब के लिए प्रेणा का खारण बने समाज के प्रती छोटा सा छोटा सदिक कौन होता है आईए हम परसा भगवान बिर्षा मुंडा की 150 वी जैंती जब मनाएं सब्वेदन सिल्टा का हमारा व्याप बढ़े समाज के प्रती हमारा ममभाव बने हम समाज के हर भी व्यक्ति को गरीबों को दलीद को पिष्डों को आधी वाक्षियों को हर एक को हम अपने साथ लेकर के चले इस संकर्प को लेकर के चलना है मेरे पहरे देश वाक्षियों हम संकर्प साथ बढ़तो रहे हैं बहुत आगे बढ़ रहे हैं लेकिन ये भी सच है कि कुछ लोग होते हैं जो प्रगती देख नहीं सकते हैं कुछ लोग होते हैं जो भानत का भला सोच नहीं सकते हैं जब तक खुद का भला नहों तब तक उनको किसी का भला अच्छा नहीं लगता है ऐसी विक्रुत मानसिक्ता से बरविये लोगों की कमी नहीं होती है कि देश को ऐसे लोगों से बचना होगा वे निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग है ऐसे मुठी बन निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग जब उनके गोद में विक्रुती पलती है तब वो विराश का कारण बन जाती है सर्वनास का कारा बनजाती है एन आरकी का मार्ग ले लेती है और तब देश को इतनी बड़ी हानी हो जाती है जिसकी भरपाई करने में हमें नए सिरे से महनत करनी पड़ती है इसलिए ऐसे जो चुटपुट निराशावदी तत्व होते हैं वो सिर्फ निराश ही तरह नहीं है उनकी गोद में विकृती पल रही है यह विकृती विनास के सर्वनास के सपने देख रहे हैं ताने बाने जोड़ने की प्रयासों में लगी हुए है देश को इसे समझना होगा लेकिन मैं देश वासों को कहना चाहता हूं कि हम हमारी नेक नियत से हमारी इमानदारी से राश्ट्र के प्रकी हमारे समरपन से हम सारी परिस्थित्यों के बावजित भी विप्रित मार्च पर जाने वालों के लिए उनके भी दिल जीत करके हम देश को आगे बढ़ने के हमारे संकल्प में कभी भी पीछे नहीं रतेंगे यह मैं विश्वाद दिला जाना साथियों चुनोतियां है अंगिनित चुनोतियां है चुनोतियां भीतर भी है चुनोतियां बहार भी है और जैसे जैसे हम ताकतवर बनेंगे जैसे जैसे हमारा तबज्जु बढ़ेगा तो चुनोतियां भी बढ़ने वाली है बहार की चुनोतियां और बढ़ने वाली है और मुझे उसका बली पाती अंदाज है, लेकिन मैं ऐसी शक्तियों को कहना चाहता हूँ, भारत का विकास किसी के लिए संकट लेकर के नहीं आता हूँ, हम विश्व में सम्रुद्ध थे तब भी, हमने कभी दुनिया को युद्ध में नहीं जोंका है, हम बुद्ध का देश ह युद्ध हमारी राह नहीं है, और इसलिए विश्व चिंतित नहों भारत के आगे बढ़ने से, मैं विश्व सम्रुद्ध को विश्वाद दिलाता हूँ, कि आप भारत के समस्कारों को समझे, भारत के हजारों साल के इत्यास को समझे, आप हमें संकट मत बारिये, आप उन तरकीबों से न जुड़िये, जिसके कारण पूरी मान वजात का कल्यान करने का सामर्थ, जिस भूमी में है, उस भूमी को ज़्यादा मेहनत करने पड़े, लेकिन फिर भी मैं देश वाच्यों को कहना चाहता हूँ, चुनोतिया कितनी ही क्योंना हो, चुनोति को चुनोति देना, ये हिंदुस्तान की फित्र तबह है, न हम दिएंगे, न हम ठकेंगे, न हम रुकेंगे, न हम जुकेंगे, हम संकल्पों की पूर्ति के लिए 140 करोड देश वाच्यों का भाग्य, बदनने के लिए भाग्य सुनिचित करने के लिए, राज के सपनों को साकार करने के लिए हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे हर बद नियत वालों को हम हमारी नेक नियत से जीतेंगे यह मैं विश्वाद देता हूं मेरे पहरे देश्वाद क्यों समाज की मनोर्चना अबे बदलाव कभी-कभी बहुत बड़ी चुनोती का कारण बन जाना है हमारे हर देश्वासी ब्रस्टाचार की दिमक से परिशान रहा है हर स्तर के ब्रस्टाचान समाजने मानवीश का व्यवस्ताओं के प्रति विश्वात सोड़ दिया उसको अपनी योग्यता शम्ता का प्रति अन्याय की जो गुस्सा होता है वो राश्ट की प्रक्रति में नुक्षान करता है और इसलिए हमने बाव्यापा ग्रुप से प्रस्टाचार के खिलाब एक जंग छेड़ा है मैं जानता हूँ इसकी कीमत मुझे चुकानी पड़ती है मेरी प्रतिष्टा को चुमा को आनिवरती है लेकिन राश्ट से बड़ी मेरी प्रतिष्टा नहीं हो सकती है राश्ट के सपनों से बड़ा मेरा सपना नहीं हो सकता है और इसलिए इमानदारी के साथ प्रस्टाचार के खिलाब मेरी लड़ाई चारी रहेगी तीव्रगती स जारी रहेगे और ब्रस्टाचारियों पर कारवाई चुरूर हो दिए मैं प्रस्टाचारियों के लिए भय का वाता हूं पादा करना चाहता हूं ताकि देश के सामान नागरी को लूट रेगी जो परंपरा बनी है उस परंपरा को मुझे रोकना है लेकिन सबसे बढ़ी नई चुनोती आई है ब्रस्टाचारियों से निपट्टा तो है लेकिन समाज जीवन में उच्च स्तर पर एक परिवर्तन आया है वो सबसे बड़ी चुनोती भी है और एक समाज के लिए सबसे बड़ी चिंता भी है क्या कोई कल्पना कर सकता है कि मेरे ही देश में इतना महान संविदान हमारे पास होने के बाउजड़ा कुछ ऐसे लोग निकल रहे है जो ब्रस्टाचार का महिमामंदन कर रहे है समाज में इस प्रकार के बीशबोने का जो प्यास हो रहाए प्रस्टाचार का जो महिमा मंदन हो रहा है प्रस्टाचारियों के स्विकार्यता बढ़ाने का जो निरंतर प्रयात चल रहा है वो स्वस्त समाज के लिए बहुत बड़ी चुनोती बन गया है बहुत बड़ी चिंता का विश्य बन गया है प्रस्टाचारियों के प्रति समाज में दूरी बनाये रखने से ही किसी भी प्रस्टाचारी को प्रस्टाचार पर जाने से डर लगेगा अगर उसका महिमा मंदन होगा तो जो आज ब्रसाचार नहीं करता है उसको भी लगता है कि तो समाज प्रतिष्ठा का रंग बन जाता है उस रास्ते में जाना में बुरा नहीं है मेरे प्यारे देश वाल्चियों बंगला देश पर जो कुछ भी हुआ है उसको लेकर पडोसी देश के नाते चिंता होना मैं इसको समझ सकता हूँ मैं आशा करता हूँ कि वहाँ पर हाला जल्द ही सामान्य होंगे खास करके एक सोचालीस करोड देश वाज़ की जिनता कि वहाँ हिंदू वहाँ के अलपसंख्यक उस समुदाय की सुरक्षा सुदिश्चित हो बारद हमेशा चाहता है कि हमारे पडोसी देश सूख और शान्ती के मार्क पर चले शान्ती के प्रति हमारा कमिट्मेंट है हमारे संस्कार है हमाने वाले दिनों में बंगला देश के विकास यात्रा में हमेशा हमारा सुबचिंतन ही रहेगा क्योंकि हम मानवजाद की भलाई सोचने वाले लोग है मेरे पहरे देश वासियों हमारे समिधान को 75 वर्ष हो रहे हैं भारत के समिधान के 75 वर्ष की यात्रा देश को एक बनाना देश को स्रेष्ट बनाने में बहुत बड़ी भूमी का रही है भारत के लोकतंत्र को मजबूती देने में हमारे देश के समिधान की बहुत बड़ी भूमी का रही है हमारे देश के दलीत, पिडीत, सोचित, बन्चीत को सुरक्षा देने का बहुत बड़ा काम हमारे समिधान ने किया है अब जब समिधान के 75 वर्स हम बनाने जा रहे हैं तब हम देश वासियों ने समिधान में निर्देश्ट कर्तवे के भाव पर बल देना बहुत जरूरी है और जब मैं कर्तवे की बात करता हूं तब बैसर नागरिकों पर बोज़ बनाना नहीं चाहता हूं कर्तवे केंद्र सरकार के भी है कर्तवे केंद्र सरकार के हम मुलाजिम के भी है कर्तवे राजय सरकारों के भी है राजय सरकार के मुलाजिम के है कर्तवे हर्थानिय स्वरायत संस्ता के है चाहे पंचायत हो नगरपाली का हो मा नगरपाली का हो तैसल हो जिला हो हर किसी के कर्त लेकिन साथ साथ一個 140 करूर देश्वाष्य वाश्यों के करतव्ये अगर हम संब्ञिल करके अर्षा करेंगे तो हम अपने आप औरों के अधिकारों के रक्षा करने के लिए निवित बनेंगे और जब कर्टव्य का पालन होता है तब अधिकारों के रख्षा निहीत होती है उसके लिए कोई अलग से प्रयास करने की जुरूत नहीं पढ़ जाती है मैं चाहता हूं कि हमारे इस बाव को लेकर हम चलेंगे हमारा लोक्तंतर में मजबूत होगा हमारा सामर्त और बढ़ेगा और हम एक नई शक्ति के साथ आगे बढ़ेंगे मेरे प्यारे देश वास्यों हमारे देश में सुप्रिम कोट ने बार बार इनिफर्म सिविल कोड को लेकर जे चर्चा की है अने एक बार आदेश दिये हैं क्योंकि देश के एक बहुत बड़ा वर्ग मानता है और उसमें सच्चाई भी है कि जिस सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिविल कोड सच मुझ में तो एक प्रकार का कॉम्यूनल सिविल कोड है बेदबाव करने वाला सिविल कोड है ऐसे सिविल कोड से जब समीदान के 75 वर्ष मना रहे हैं और समीदान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए देश की सुप्रिम कोड भी हमें कहती है करने के लिए और तब जो समीदान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करना हम सब का दाइत्व है और मैं मा कानूनों को जो कानून दर्म के अधार पर डेट्स को बाटते हैं जो उंच नीज का कारण बन जाते हैं ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसलिए मैं तो कहूंगा अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो हमने कॉमिनल स में विल कोड की तरब जाना होगा और तब जाकर के देश में धर्म के अधार पर जो बेदबाव हो रहे हैं सामान्य नागरी को जो दुरी महसूस होती है उससे हमें मुक्ति में लेगी मेरे प्यारे देश वाजियों जब मैं देश पर एक चिंता हमेशा कहता हूं परिवारबाद जातिवाद भारत के लोग तंत्र को बहुत मुक्षान कर रहा है देश को राजनीती को हमें परिवारबाद और जातिवाद से मुक्ति दिलानी होगी आज हमने मैं देख रहा हूं मेरे सामने जो नौजवान है उसमें लिखा हुआ है माय भारत जिस संगतिर का नाम है उसकी चर्टा लिखी है यहां बहुत बढ़िया तरीके से लिखा माय भारत के अनेक मिशन है एक मिशन यह भी है कि हम जलत से जल देश में राजनीतिक जीवन में जन प्रतिदी के रुपमें एक लाख ऐसे नवजवानों को आगे लारा चाहते हैं शुरुआत में एक लाख नजवानों को आगे लाना चाहते हैं जिनके परिवार में किसी का भी कोई राजनितिक बैक्राउड आभो जिसके माता, पिता, भाई, बेहन, चाचा, मामा, मामी कभी भी राजनिति में नहीं रहे किसी भी पीडी में नहीं रहे ऐसे होनहार नवजवानों को फ्रेश ब्लड एक लाख चाहे वो पंचायत में आए चाहे नगरपालीका में आए चाहे जिला परिशदों में आए चाहे विदान सबा में आए लोग सबा में आए एक लाख नवजवान कोई भी प्रकार का पुर्वकार राजनीति नितियास उनके परिवार का नावो ऐसे फ्रेश्ट लोग राजनीति में आएं ताकि जाती बात से मुक्ति मिले परिवार बात से मुक्ति मिले लोग तंत्र को समुर्दि मिले और जरूरी नहीं है कि एक दल में जाए उनको जो पस जो परिवार राजनिती से दूर दूर का समन्द नहीं है, ऐसे फ्रेश ब्लड आएंगे, तो सोज भी नहीं आएगी, सामर्थ भी नहीं आएगा, लोग तंत्र समरुद्ध होगा, और इसलिए हमें इस दिशा में आगे हो रहा है। और मैं चाहूंगा कि देश ने बार बार चुनाव, इस देश की प्रगेती में रुकावण बन रहे हैं, गतिरोत पदा कर रहे हैं, आज कोई भी योजना को चुनाव के साथ जोड़ देना आसान हो गया है, क्योंकि हर तिन मैने, छे मैने कहीं कहीं चुनाव चल रहा है, कोई देश में व्यापक चर्चा हुई है, सभी राजनितिक दलों ने अपने विचार रखे हैं, एक कमिटी ने बहुत बढ़िया, अपना रिपोर्ट त्यार किया है, वन नेशन, वन इलेक्षन के लिए देश को आगे आना होगा, मेलाल किले से तिरेंगे की साक्षी में देश क राजनितिक दलों से आगर करता हूँ, देश के समिधान को समझने वाले लोगों से आगर करता हूँ, कि भारत की प्रगति के लिए, भारत के समसाधनों का सरभातिक उप्योग जन सामाने के लिए, वन नेशन, वन इलेक्षन के सपने को साकार करने के लिए, हमें आगे आना चाहिए मेरे प्यारे देश्वासियों कि भारत का स्वर्णिम कालखंड है कि 2047 विख्षित भारत कि यह हमारी प्रतिक्षा कर रहा है कि बांधाये रुकावटे चुलोतियां उसको परांस्त करके एक दर्ण संकल्प के साथ यह देश चलने के लिए प्रतिवद्ध है और साथ जो मैं साप देख रहा हूं मेरे विशारों में कोई जीजक नहीं है मेरे सपनों के सामने कोई पर्दा नहीं है मैं साप साप देख सकता हूं कि यह देश 10-140 करोर देश-वासिो के परिश्रंप से हमारे पूरवजों का खोन हमारी रगों में है अगर वह 40 करोर लोग आ जांदी के सपनों को पूर्ड कर सकते हैं तो एक सो चाली स करोर देशावासि संबूरुद्ध बारत के सपने को साकार कर सकते हैं एक सो चालिस करोर देश स्वासी विश्षित भारत के सपने को साकार कर सकते हैं और मैंने पहले भी कहा था कि मेरे तीसरे टम में देश तीसरी एकॉनमी तो बनेगा ही लेकिन मैं तीन गुना काम करूँगा तीन गुना तेजगती से काम करूँगा तीन गुना व्यापकता से काम करूँगा ताकि देश के लिए जो सपने हैं वो बहुत निकट में पुरे हो मेरा हर पल देश के लिए है मेरा हर शान देश के लिए है मेरा काण काण सिर पर सरफ माँ भारती के लिए है और इसलिए 24 by 7 for 2047 इस प्रतिवद्धता के साथ आये मैं देश स्वाज्यों का हवान करता हूँ हमारे पुर्वजों जो सप्र देखे थे उन सप्रों को हम संकल्प बनाए अपने सप्रों को जोड़े अपने पुर्शार्थ को जोड़े और इकीसी सदी जो भारत की सदी है उस सदी में स्वार्णिम भारत बनाके रहे उसी सदी में हम विक्सित भारत बनाके रहे और उन सप अपनों को पूरा करते हुए आगे बढ़े और स्वधंत्र भारत में 25 साल की यास्त्रा के बाद एक नए मुकाम पर बढ़ रहा है तब हम कोई कोर कसर ना छोड़े और मैं आपको भी स्वास दिलाता हूं आपने मुझे जो दाइतु दिया है मैं कोई कोर कसर नहीं छोड़ू मैं महनत में कभी पीशे नहीं रहूंगा मैं साहस में कभी कत्राता नहीं हूं मैं चुनोतों से कभी टक्राते से डरता नहीं हूं क्यों क्योंकि मैं आपके लिए जीता हूं मैं आपके भविश्य के लिए जीता हूं मैं आप भारत माता के उजवल भविश्य के लिए जी र तोपढेब इसके साथ मेरे साथ बोली भारत माता की जैव। भारत माता की व्णे में के वें य॥ य॥ वंदे वंदे य॥ यहि descriptions है यहिन Jeanne प्राविण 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 उन्कल बंग बंग पिंद हिमाचल यमुना गंग उंचल जड़तितरंग पावशुक नामे जागे पावशुक आशिष मागे ताहे बन जयता जय जड़ उंक रवायक जय है मारत भाग्य विदाता जयाहेом, जयाहे, जयाहे जयाहे, जयाहे government in the country outlining his hopes and aspirations for the people he leads greeting the crowds greeting the nation as we all come together to celebrate our 78 Independence Day so do the function here at Red Fort concludes the day has just begun celebration and chair are in the air it's a memorable and a proud moment for all these school children from the three wings of the national